इस वीडियो में हम हरियाणा की मई महीने की करंट अफेयर को पढ़ेंगे। इस महीने की जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती है वो सारी की सारी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। प्रत्येक पॉइंट को डिटेल में डिस्कस करेंगे, उस पॉइंट से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट तथ्य बनते हैं वो भी देखेंगे। कुल मिलाकर ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, आधा अधूरा न छोड़ें, क्योंकि हो सकता है जिस पोर्शन को आप छोड़ने वाले हो या फिर जो पोर्शन आपने छोड़ दिया है वहीं से एग्जाम में प्रश्न बन जाए, तो आप पूरा ज़रूर देखें, आधा अधूरा ना छोड़ें। दोस्तों यह वीडियो इस सीरीज़ की नौवीं वीडियो है। अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखें, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे रखा है। इस वीडियो में हम जानेंगे हरेडा के नए अध्यक्ष के बारे में। हरेडा यानी कि Haryana renewable energy development agency, इसके नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है, हरेडा क्या है ये हम जानेंगे। आस सिस्टम हाल ही में अप्लाई किया गया है, क्या है ये आस? इसका पूरा नाम है ऑटो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सिस्टम। क्यों शुरू किया गया है ये, किस उद्देश्य से शुरू किया गया है ये जानेंगे। ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट कहाँ पर स्थापित किया गया है, किस उद्देश्य से स्थापित किया गया है ये पढ़ेंगे। मिसेज विश्व सुंदरी का खिताब किसने जीता है? भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू पायलट कौन बनी है जिनका संबंध हरियाणा से है? तो ये सब हम जानेंगे इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की अध्यक्षता में एक मंत्रिमंडल की बैठक हुई थी। इस बैठक में हरियाणा एरोस्पेस और डिफेंस प्रोडक्शन पॉलिसी 2022 को स्वीकृति प्रदान की गई है। आप पॉलिसी का नाम ज़रूर याद रखें, हरियाणा एरोस्पेस और डिफेंस प्रोडक्शन पॉलिसी 2022, ये इसका पूरा नाम है। हाल ही में इसको स्वीकृति प्रदान की गई है। क्यों शुरू की गई है ये पॉलिसी? एरोस्पेस, एरोस्पेस का मतलब होता है विमान, मिसाइल या फिर अंतरिक्ष यान से संबंधित डिज़ाइन तैयार करना, और डिफेंस प्रोडक्शन यानी कि डिफेंस से संबंधित प्रोडक्शन करना, डिफेंस से संबंधित जो हथियार हैं वो प्रोड्यूस करना, ये होता है डिफेंस प्रोडक्शन। यानी कि हरियाणा को एरोस्पेस और रक्षा के क्षेत्र में आगे ले जाने के लिए ये पॉलिसी बनाई गई है। आगे बढ़ते हैं। 6 मई 2022 को हरियाणा सरकार ने स्वतंत्र कुमार सिंघल को हरियाणा अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी यानी कि हरेडा का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। तो याद रखें, हरेडा यानी कि Haryana renewable energy development agency, इसका नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? स्वतंत्र कुमार सिंघल को बनाया गया है। ठीक है। सिंघल ने नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा विभाग के महानिदेशक डॉक्टर हनीफ कुरैशी की उपस्थिति में पदभार ग्रहण किया है। आप इनका नाम भी जरूर याद रखें, डॉक्टर हनीफ कुमार कुरैशी, डॉक्टर हनीफ कुरैशी ये हैं नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा विभाग के महानिदेशक। इनकी उपस्थिति में ही हरेडा के नए अध्यक्ष के रूप में स्वतंत्र कुमार सिंघल ने पदभार ग्रहण किया है। जो हरेडा है इसकी स्थापना की गई थी मई दो मई उन्नीस सौ सतानवे में, आप इसे भी याद रखें।
तो याद रखें, हरियाणा के नए अध्यक्ष इसे बनाया गया है स्वतंत्र कुमार सिंघल को। आइए आगे बढ़ते हैं। 4 मई 2022 को हरियाणा के हिसार जिले में टीबी की जांच के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। पायलट प्रोजेक्ट क्या होता है? देखिए, जब योजना को एक छोटे क्षेत्र में अप्लाई किया जाता है, उसके परिणाम चेक करने के लिए ये योजना सही है या नहीं, सकारात्मक परिणाम आते हैं या नहीं, जब एक योजना को बहुत ही सीमित क्षेत्र में अप्लाई किया जाता है तो उसको बोला जाता है पायलट प्रोजेक्ट। तो याद रखें, टीबी की जांच के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट कहाँ से शुरू किया गया है? हिसार से शुरू किया गया है। कब शुरू किया गया इसे? 4 मई 2022 को। डिप्टी सीएमओ डॉक्टर अनामिका ने बताया है कि देश में पहली बार शुरू किए गए इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य है मरीज की पहचान करना। मरीज की पहचान जल्दी से हो सके, इसके लिए ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। और आप ये भी याद रखें, जो टीबी मुक्त भारत है या फिर टीबी मुक्त हरियाणा है, इसका लक्ष्य कब तक रखा गया है? वर्ष 2025 तक। तुर्की में विश्व बॉक्सिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था और इस प्रतियोगिता में कैथल के खिलाड़ी मनीषा मोड़ ने कांस्य पदक जीता है। तो याद रखें, मनीषा मोड़, इनका संबंध कैथल से है और इन्होंने कांस्य पदक जीता है विश्व बॉक्सिंग प्रतियोगिता में, जिसका आयोजन तुर्की में किया गया था। पानीपत जिले की बेटी प्रियंका जुनेजा ने मिसेज विश्व सुंदरी का खिताब जीता है। मिसेज विश्व सुंदरी यानी कि जब शादी करने के बाद विश्व सुंदरी बनती है तो वो होती है मिसेज विश्व सुंदरी, ठीक है ना। तो हाल ही में मिसेज विश्व सुंदरी का खिताब किसने जीता है? प्रियंका जुनेजा ने, जो कि पानीपत की रहने वाली है। अच्छा, कुछ दिन पहले मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता था? हरनाज संधू ने, जो कि चंडीगढ़ की रहने वाली थी। और मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? कैरोलिना बिलावस्का ने, जो कि पोलैंड की रहने वाली है। आप इन तीनों के नाम ज़रूर याद रखिए। एक बार फिर से बोल देता हूँ मैं, मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब जीता है हरनाज संधू ने, चंडीगढ़ की रहने वाली है ये। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब कैरोलिना बिलावस्का ने जीता है, पोलैंड की रहने वाली है। और मिसेज विश्व सुंदरी का खिताब जीता है प्रियंका जुनेजा ने, जो कि पानीपत की रहने वाली है। बढ़ते हैं आगे। हरियाणा के कृषि एवं कल्याण मंत्री जयप्रकाश दलाल ने बताया है कि किसानों की आय को दोगुनी करने के लिए कुरुक्षेत्र के रामनगर में 10 करोड़ 50 लाख रुपए की लागत से देश का पहला एकीकृत मधुमक्खी पालन केंद्र स्थापित किया गया है। याद रखें, भारत का पहला एकीकृत मधुमक्खी पालन केंद्र ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? कुरुक्षेत्र के रामनगर में। और इसी केंद्र में देश की पहली शहद मंडी स्थापित की जाएगी। तो याद रखें, भारत की पहली शहद मंडी कहाँ पर स्थापित की जाएगी? कुरुक्षेत्र के रामनगर में, क्योंकि कुरुक्षेत्र के रामनगर में ही पहला एकीकृत मधुमक्खी पालन केंद्र स्थापित किया गया था, उसी के अंदर ये शहद मंडी स्थापित की जा रही है।
हरियाणा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया है कुरुक्षेत्र में। याद रखें, हरियाणा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 कहाँ पर आयोजित किया गया है? कुरुक्षेत्र में। और इसमें कुछ पुरस्कार भी दिए गए थे, जैसे कि बेस्ट एक्टर का पुरस्कार दिया गया है योगेश भारद्वाज को और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है नेहा शर्मा को फिल्म ग्रुप डी के लिए। तो अगर आप इनके बारे में अतिरिक्त जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, सभी अवार्ड्स के बारे में जानना चाहते हैं, ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में डिटेल में बताया गया है। 27 मई 2022 को हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवर पाल गुर्जर ने राज्य के पंचकूला जिले में राष्ट्र स्तरीय digital learning e let's education innovation summit का उद्घाटन किया है। तो याद रखें, जब ई लर्निंग की बात आए ना तो उसको शिक्षा के साथ जोड़ना है। Digital learning e let's education innovation summit, इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? पंचकूला में। किसके द्वारा उद्घाटन किया गया है? हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर के द्वारा। हाल ही में शिक्षा विभाग के द्वारा एक अवसर ऐप भी शुरू किया गया था। कोविड नाइन्टीन के दौरान इस ऐप पर ही बच्चों की परीक्षा हुई थी, इवन टेस्ट भी इसी एप्लीकेशन पर होते थे, ठीक है ना। यानी कि विद्यार्थियों का असेसमेंट करने के लिए ये एप्लीकेशन शुरू की गई थी, शिक्षा विभाग के द्वारा ही शुरू की गई थी। तो इसका संबंध किससे हो जाएगा? हरियाणा शिक्षा विभाग से। 23 मई 2022 को आज़ादी के अमृत महोत्सव की श्रृंखला में प्रदेश भर में स्वास्थ्य विभाग द्वारा राष्ट्रीय कृमि मुक्त सप्ताह की शुरुआत की गई है। जब एग्ज़ाम को थोड़ा मुश्किल बनाना हो ना तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि राष्ट्रीय कृमि सप्ताह कब मनाया जाता है या फिर कोई और सप्ताह पूछ लिया जाता है। तो आप इनको हल्के में मत लीजिएगा, ठीक है ना, इनको ध्यान से पढ़िएगा। तो राष्ट्रीय कृमि मुक्त सप्ताह, इसका आयोजन कब से कब तक किया गया है? 23 मई से लेकर 29 मई तक, ठीक है ना। कृमि का मतलब होता है वार्म्स, यानी कि कीड़े, यानी कि कीड़े के मुक्त के लिए ही इसको शुरू किया गया है, ये सप्ताह आयोजित किया गया है। और इस अभियान के तहत बच्चों को पेट के कीड़े मारने की एल्बेंडाजोल एल्बेंडाजोल टैबलेट भी प्रोवाइड करवाई गई है, निःशुल्क प्रोवाइड करवाई गई है, ठीक है ना। हरियाणा के मुख्य सचिव हैं संजीव कौशल। इन्होंने बताया है कि राज्य में सर्वांगीण विकास के लिए जिला सुशासन सूचकांक तैयार करने का निर्णय लिया गया है। जिला सुशासन सूचकांक ये तैयार किया जाएगा। सूच सुशासन का मतलब होता है एक अच्छा शासन, यानी कि जिलों में अच्छा शासन हो रहा है या नहीं, तो उसको देखने के लिए ये सूचकांक जारी किया जाएगा, ठीक है। हर स्तर पे विकास हो रहा है या नहीं, चाहे वो शिक्षा का स्तर हो, शिक्षा क्षेत्र हो या फिर रोज़गार का क्षेत्र हो, उद्योग धंधों का क्षेत्र हो, तो हर क्षेत्र में विकास हो रहा है या नहीं, ये चेक करने के लिए जिला सुशासन सूचकांक तैयार किया जाएगा। और इससे राज्यों के बीच में प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी और जहाँ कहीं भी स्वस्थ प्रतिस्पर्धा बढ़ती है तो एक ज़िला दूसरे ज़िले से आगे निकलने की सोचता है, जिससे कि उसका विकास होता है। यानी कि ज़िलों का विकास करने के लिए ही, हर क्षेत्र में विकास करने के लिए ही जिला सुशासन सूचकांक अप्लाई किया जाएगा, तैयार किया जाएगा।
पंचकूला की रहने वाली कैप्टन अभिलाषा बराक भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। कैप्टन अभिलाषा बराक ये कहाँ की रहने वाली है? पंचकूला की रहने वाली है और भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी है। हाल ही में रंजीता मेहता को हरियाणा के राज्यपाल श्री बंडारू दत्तात्रेय ने हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद की मानद महासचिव के रूप में नियुक्त किया है। मानद एक समान सूचक शब्द होता है बेसिकली, तो याद रखें हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद, इसकी महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? रंजीता मेहता को, ठीक है ना। और इन्होंने पदभार ग्रहण किया है हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद के मुख्यालय में, जो कि चंडीगढ़ में स्थित है। इनका कार्यकाल होगा तीन वर्ष का और वे बाईसवीं नंबर की महासचिव बनी है। याद रखें हरियाणा राज्य बाल विकास सॉरी हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद, इसकी महासचिव किसे बनाया गया है? रंजीता मेहता को। और हाल ही में हरियाणा राज्य महिला आयोग की नई अध्यक्ष किसे बनाया गया था? रेणु भाटिया को, जो कि फरीदाबाद की रहने वाली है। और गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस कमिश्नर किसे बनाया गया था? कला रामचंद्रन को। अगर आप इनके बारे में अतिरिक्त जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने वैसे रिकॉल करवाया है। बढ़ते आगे, मीनाक्षी दहिया को आरटीआई अधिनियम 2005 के तहत चीफ इंजीनियरिंग सेल सहित हरियाणा पर्यटन निगम से संबंधित मामलों के लिए प्रथम अपीलीय प्राधिकारी बनाया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी, ठीक है। अपीलीय प्राधिकारी का मतलब क्या है? देखिए, आरटीआई अधिनियम के तहत कोई इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है, जो आवेदक होता है यानी कि जो इन्फॉर्मेशन माँगता है, तो जिसके द्वारा वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाएगी अंतिम रूप से, उसको बोला जाता है अपीलीय प्राधिकारी। तो इंजीनियरिंग के क्षेत्र में और हरियाणा पर्यटन निगम से संबंधित जो मामले हैं उनसे संबंधित जो भी जानकारी मांगी जाएगी, सूचना मांगी जाएगी, तो अंतिम जिम्मेदारी किन की होगी? मीनाक्षी दहिया को, क्योंकि इन्हीं को प्रथम अपीलीय प्राधिकारी बनाया गया है इंजीनियरिंग सेल और हरियाणा पर्यटन निगम के क्षेत्र में, ठीक है ना। वर्तमान में मीनाक्षी दहिया हरियाणा पर्यटन निगम की महाप्रबंधक हैं। जर्मनी के सहूल में जूनियर विश्व कप का आयोजन किया गया था और इसमें करनाल के अनीश बनवाला ने गोल्ड मेडल जीता है और साथ ही साथ एक सिल्वर मेडल जीता है। तो याद रखिए अनीश बनवाला कहाँ के रहने वाले हैं? करनाल के रहने वाले हैं और इन्होंने जूनियर विश्व कप में गोल्ड मेडल और एक सिल्वर मेडल जीता है। अनीश ने टीम इवेंट में सत्रह एक स्कोर से 25 मीटर रैपिड फायर में गोल्ड मेडल जीता है और मिक्स इवेंट में सिल्वर मेडल जीता है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने बताया कि मारुति हरियाणा में अपना तीसरा प्लांट स्थापित करने जा रही है और इसके लिए मारुति सुजुकी कंपनी ने आईएमटी खरखोदा में 800 एकड़ भूमि भी खरीद ली है। एक एकड़ में एक किला होता है, यानी कि 800 किले खरीद ली है। ये लिखा हुआ है एमएसआईएल यानी कि मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड। इसके द्वारा आईएमटी खरखोदा जो कि सोनीपत में है, वहाँ पर 800 एकड़ भूमि खरीदी गई है ताकि वो अपना तीसरा प्लांट यहाँ पर स्थापित कर सके। याद रखें मारुति ने वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में गुरुग्राम में अपना पहला कार संयंत्र स्थापित किया था और उसके बाद मानेसर में एक अन्य विनिर्माण सुविधा स्थापित की। रोहतक में एक अन्य अत्याधुनिक अनुसंधान एवं विकास केंद्र भी स्थापित किया था, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर ये इनका तीसरा प्लांट है हरियाणा में, खरखोदा में स्थापित किया जाएगा। हाल ही में भारत का सबसे बड़ा चार्जिंग स्टेशन भी गुरुग्राम में स्थापित किया गया है, तो आप इनके बारे में भी ज़रूर याद रखें, ठीक है ना। भारत का सबसे बड़ा चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर स्थापित किया गया है? ये गुरुग्राम में स्थापित किया गया है। 10 मई 2022 को केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने नूंह जिले के फतेहपुर गांव में रजिस्टर्ड वाहन स्क्रैपिंग फैसिलिटी सेंटर का उद्घाटन किया है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रजिस्टर्ड वाहन स्क्रैपिंग फैसिलिटी सेंटर ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? नूंह जिले के फतेहपुर गांव में स्थापित किया गया है और इसका उद्घाटन किया है केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने, ठीक है ना। कब उसका उद्घाटन किया गया है? उसका उद्घाटन कब किया गया है? 10 मई 2022 को। याद रखें, केंद्र सरकार के द्वारा वर्ष 2021 में वाहन स्क्रैपिंग नीति की नीति की घोषणा की गई थी और इस नीति का उद्देश्य है जो पुराने वाहन हैं, खराब हुए हुए वाहन हैं, उनकी संख्या को कम करना, यानी कि पुराने वाहनों को या फिर ख़राब वाहनों को नए वाहनों के साथ रिप्लेस करना, ये इस पॉलिसी का मुख्य उद्देश्य है। पंचकूला के सेक्टर 26 में सामुदायिक केंद्र है, इसका नया नाम रखा गया है वीर सावरकर सामुदायिक केंद्र। तो याद रखें, वीर सावरकर सामुदायिक केंद्र कहाँ पर है? पंचकूला के सेक्टर 26 में है। वीर सावरकर है जो, इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी और पुस्तक बहुत ही प्रसिद्ध हुई, हिंदुत्व हिंदू कौन है, ये इनकी पुस्तक है, ठीक है ना। और वीर सावरकर के द्वारा वर्ष 1904 में अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना भी की गई थी। तो आप ये पॉइंट इनके बारे में ज़रूर याद रखें। बढ़ते हैं अगले स्टेप की ओर। हरियाणा के ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट को गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा, इस पर विचार चल रहा है। याद रखें, ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट ये हरियाणा में कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? गुरुग्राम में। और पीछे हमने पढ़ा था जो भारत का सबसे बड़ा चार्जिंग स्टेशन है वो भी गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा, ठीक है ना, किया गया है बेसिकली। ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट है जो ये क्यों स्थापित किया जा रहा है? ताकि गुरुग्राम को केंद्रीय व्यापार जिले के रूप में विकसित किया जा सके, यानी कि गुरुग्राम को व्यापार के क्षेत्र में और आगे बढ़ाया जा सके। वैसे तो गुरुग्राम में बहुत सारे उद्योग धंधे हैं, हरियाणा में लगभग सभी ज़िलों से आगे है गुरुग्राम, ठीक है ना, व्यापारिक क्षेत्र में और आगे ले जाने के लिए ये ग्लोबल सिटी प्रोजेक्ट गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा। हरियाणा के स्टेट अवार्ड हासिल करने वाले शिक्षकों को अब दो वर्ष अतिरिक्त सेवा यानी कि एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा। देखिए, करीब करीब नब्बे शिक्षकों को प्रति वर्ष स्टेट अवार्ड दिए जाते हैं, जिसकी राशि पहले इक्कीस हज़ार थी लेकिन अब एक लाख रुपए कर दी गई है।
तो जो भी शिक्षक स्टेट अवार्ड प्राप्त करता था उसको भी पहले एक्सटेंशन दिया जाता था। जैसे कि अगर वो छप्पन की उम्र में रिटायर होता है तो दो वर्ष का एक्सटेंशन हो गया तो अट्ठावन की उम्र में रिटायर होता था वो, ठीक है ना, शिक्षक। लेकिन अब जिस भी शिक्षक ने स्टेट अवार्ड प्राप्त किया है तो उसको दो वर्ष का एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा, यानी कि छप्पन वर्ष की उम्र में ही वो रिटायर हो जाएगा, उनको एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा, ठीक। हाल ही में शिक्षा के क्षेत्र में एक नई योजना भी अप्लाई की गई है, ई अधिगम योजना, ठीक है ना। और इस योजना के तहत दसवीं और बारहवीं कक्षा के छात्रों को टैबलेट्स प्रोवाइड करवाए गए हैं, साथ ही साथ दो जी बी डाटा भी उपलब्ध करवाया गया है। तो आप इस योजना का नाम ज़रूर याद रखें, शिक्षा से संबंधित योजना है ये। बढ़ते हैं आगे। Haryana rail infrastructure development corporation limited के प्रबंध निदेशक राजेश अग्रवाल ने बताया है कि अरावली की पहाड़ियों में चार दशमलव छः नौ किलोमीटर लंबी सुरंग का निर्माण किया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। राजेश अग्रवाल कौन है? Rajesh Agarwal Haryana rail infrastructure development corporation limited इसके प्रबंध निदेशक हैं और इनके द्वारा ही ये सूचना दी गई है कि अरावली की पहाड़ियों में चार दशमलव छः नौ किलोमीटर लंबी सुरंग बनाई जाएगी और ये सुरंग कुंडली मानेसर पलवल यानी कि के एम पी एक्सप्रेसवे के समांतर जो सात किलोमीटर लंबा हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर है वहाँ पर बनाई जाएगी। अरावली की बात करें तो यह संसार की सबसे प्राचीन वृहत पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है और इसकी कुल लंबाई है छः सौ बानवे किलोमीटर। ये हरियाणा, गुजरात, राजस्थान और दिल्ली में फैली हुई है। हरियाणा के दक्षिणी भाग में ये फैली हुई है और हरियाणा में सबसे ज़्यादा इसका विस्तार है गुरुग्राम में। और हरियाणा के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के 1.67% पर ये फैली हुई है। देख लेते हैं आगे क्या कुछ है। हाल ही में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने राज्य में आस, आस का पूरा नाम है ऑटो अपील सॉफ्टवेयर सिस्टम, इसे शुरू किया है। यानी कि ये अपील करने से संबंधित सॉफ्टवेयर है। हाल ही में मुख्यमंत्री के द्वारा इसे शुरू किया गया है और इसके संदर्भ में हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने बताया कि इसे सेवा के अधिकार अधिनियम के तहत शुरू किया गया है और हरियाणा देश का ऐसा पहला राज्य बन गया है जिसने इस प्रकार का अनूठा सिस्टम अप्लाई किया गया है, ठीक है ना। आप ये भी याद रखें, हरियाणा सेवा का अधिकार अधिनियम वर्ष 2014 में लाया गया था और ये पारदर्शिता तथा जवाबदेही को बढ़ाने के लिए लागू किया गया था। बढ़ते हैं आगे। 15 मई 2022 को हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने यमुनानगर के जगाधरी में प्लाईवुड उद्योग को बढ़ावा देने के लिए 50 करोड़ रुपए की लागत से हरियाणा का पहला वन अनुसंधान संस्थान स्थापित किया है। हरियाणा का पहला वन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? यमुनानगर के जगाधरी में स्थापित किया जा रहा है प्लाईवुड उद्योग को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है।
हरियाणा के मुख्य सचिव कौन है? संजीव कौशल। कई बार बता चुका हूँ मैं ये। संजीव कौशल ने बताया कि नांगल चौधरी जो कि महेंद्रगढ़ में है, वहाँ पर 900 एकड़ से अधिक क्षेत्र में उत्तर भारत के सबसे बड़े इंटीग्रेटेड लॉजिस्टिक्स हब के रूप में इंटीग्रेटेड मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स हब का भी निर्माण किया जाएगा। ठीक है, integrated multi modal logistics hub ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? हरियाणा में नांगल चौधरी जो कि महेंद्रगढ़ में है, और ये उत्तर भारत का सबसे बड़ा इंटीग्रेटेड लॉजिस्टिक्स हब होगा। जो integrated multi modal logistics hub होते हैं, बेसिकली इनका उद्देश्य होता है औद्योगिक विकास करना, साथ ही साथ रोजगार को बढ़ावा देना, ये इनका मूल उद्देश्य होता है। इसी उद्देश्य के साथ ये स्थापित किए जाते हैं। बढ़ते आगे, कुरुक्षेत्र के राजकीय मॉडल संस्कृत वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय के केशव सदन में योग ओलंपियाड का आयोजन करवाया जाएगा। योग ओलंपियाड ये कहाँ पर आयोजित करवाया गया है या करवाया जाएगा? कुरुक्षेत्र में, ठीक है ना। और किसके द्वारा आयोजित करवाया जाएगा? राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद नई दिल्ली, इसके द्वारा ये पहली बार आयोजित करवाया जा रहा है। आप ये भी याद रखें, प्रतिवर्ष योग दिवस मनाया जाता है 21 जून को। हरियाणा के सहकारिता मंत्री कौन है? डॉक्टर बनवारी लाल। डॉक्टर बनवारी लाल ने बताया है कि तरल दूध, फलों के रस और किण्वित दूध उत्पादों की पैकिंग के लिए हरियाणा राज्य का पहला टेट्रापैक संयंत्र रोहतक में विकसित किया जाएगा। हरियाणा का पहला टेट्रापैक संयंत्र, इसके बारे में हमने एक वीडियो में भी पढ़ा था, Haryana Vishesh Series में आपको भी वीडियो मिल जाएगी, देख सकते हैं। तो हरियाणा का पहला टेट्रापैक संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? रोहतक में स्थापित किया गया है। जो दूध से संबंधित उत्पाद होते हैं, दूध से तैयार किए हुए उत्पाद, उनकी पैकिंग के लिए ये स्टैब्लिश किया जा रहा है। 5 मई 2022 को हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने राज्य के रोहतक जिले से ई अधिगम योजना की शुरुआत की है, जिसके संदर्भ में हम पहले जान चुके हैं। ई अधिगम योजना कहाँ से शुरू की गई है? ये पाँच कहाँ से शुरू की गई है? रोहतक से शुरू की गई है। 5 मई 2022 को शुरू की गई है और इसके द्वारा सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों को टैबलेट बांटे गए हैं, 10वीं और 12वीं कक्षा के विद्यार्थियों को बांटे गए हैं, साथ में दो जी बी डाटा भी दिया गया है। केंद्र सरकार, देखिए जो नई शिक्षा नीति है वर्ष दो हज़ार वर्ष दो हज़ार बीस में आई थी, लेकिन जो पहली शिक्षा नीति थी वो आई थी वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में। अड़सठ का उल्टा कर दीजिए कर दीजिए वो बनेगा छियासी, यानी कि दूसरी शिक्षा नीति कब आई? वर्ष उन्नीस सौ छियासी में, और इसके बाद आई है वर्ष 2020 में। नई शिक्षा नीति कौन सी है? वर्ष 2020 वाली। तो नई शिक्षा नीति को पूरे देश में अप्लाई किया जाएगा वर्ष 2030 तक, ये केंद्र सरकार का लक्ष्य है। लेकिन हरियाणा सरकार ने लक्ष्य रखा है दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार पच्चीस तक। हरियाणा सरकार का कहना है कि हम 2025 तक हरियाणा के सभी शिक्षण संस्थानों में नई शिक्षा नीति को अप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो आप इन दोनों डेट्स को याद रखें। 2030 तक केंद्र सरकार नई शिक्षा नीति को अप्लाई कर देगी पूरे देश में, और 2025 तक हरियाणा के सभी शिक्षण संस्थानों में हरियाणा सरकार नई शिक्षा नीति को लागू कर देगी।
दोस्तों, अगर आप Haryana current affairs को विस्तार में पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और ये नई वेबसाइट है, अभी यहाँ पर कंटेंट कम है, लेकिन इन फ्यूचर आपको बहुत ही अच्छा कंटेंट यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाएगा, ये हमारा प्रॉमिस है आपसे। तो आप एक बार वेबसाइट पे ज़रूर जाइएगा, वेबसाइट कैसी लगी है ये आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अभी आपको वहाँ पर थोड़ा कम कंटेंट मिल सकता है। अभी हमने जो हरियाणा के प्रीवियस ईयर के पेपर हैं वो कुछ ही डाले हैं, लेकिन बहुत सारे पेपर हम डालने जा रहे हैं आगे। इसके अलावा जो हरियाणा की करंट अफेयर है आप वो पढ़ सकते हैं, PDF डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ जो नेशनल करंट अफेयर है जो मंथली हम यहाँ पे करते हैं, यूट्यूब पर करते हैं, उसकी PDF भी आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप एक बार वेबसाइट पे ज़रूर जाइएगा और ये भी बताइएगा कि आपको वेबसाइट कैसे लगी है। अगर आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट करके आप अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।